आज हम देखेंगे कोल बेरिंग क्या होता है कोल बेरिंग की प्रोसेस हम मोबाइल फोन में यूज करते हैं जब भी कोई कोल आता है यह हम करते हैं तो हम उसमें क्या करते हैं हम कोल बेरिंग की प्रोसेस यूज करते हैं Call Bearing की process हम 4 type में use करते हैं जैसे की incoming call, outgoing call और international incoming call और international outgoing call Call Bearing की help से हम कोई भी caller ID को block कर सकते हैं easily Call Bearing का default password 1234 या 0000 होता है Call Bearing की setting को change करने के लिए हम phone की contact में change कर सकते हैं और call Bearing को on या off कर सकते हैं आज के वीडियो लिए इतना हैं ऐसे हम interesting वीडियो लाते रहेंगे इसके लिए हमारे साथ जोड़े रहे हैं और हम मिलते हैं next वीडियो में